हेलो जी, नमस्कार। हमारे चैनल Paushtify में फिर से एक बार आपका स्वागत है। जैसे कि आपको पता है, होली यानी रंगों का त्योहार आने वाला है, पर सिर्फ रंगों से बात नहीं बनती, होली स्पेशल बनती है गुजिया से। तो आप समझ ही गए होंगे, मैं आपके लिए लाई हूँ mawa gujiya की रेसिपी। तो अब मैं और समय नहीं लूंगी, सीधा आपको बताती हूँ कैसे ये holi special gujiya बनती है।
mawa gujiya बनाने के लिए हमें चाहिए मावा यानी खोआ, किशमिश, बादाम, काजू, देसी घी, नारियल बुरादा, मैदा, सूजी और खांड। mawa gujiya बनाने के लिए सबसे पहले एक मिक्सिंग बाउल लें और उसमें 400 ग्राम मैदा डाल दें। बाउल में 100 ग्राम देसी घी डालें और हाथों से मिक्स करें। फिर थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए मिक्सचर से एक डो तैयार करें। अब एक कढ़ाई लें और 100 ग्राम नारियल बुरादा डालकर इसे भून लें। इसे हल्का ब्राउन होने तक चलाएं। बस अब इसे निकाल लें। अब कढ़ाई में 1/3 कटोरी सूजी डालें और इसे भी थोड़ी देर तक भूनें और कढ़ाई से निकाल लें। अब 250 ग्राम मावा लें और कढ़ाई में डाल दें। इसे हल्का सा भूनें और जैसे ये पिघल जाए गैस या इंडक्शन को बंद कर दें और हमारी भुनी हुई सूजी इसमें मिला दें। अब भुना हुआ नारियल का बुरादा भी इसमें डाल दें। ऊपर से एक कटोरी खांड डालें। फिर कढ़ाई में नट्स यानी काजू, किशमिश और बादाम डालें और मिक्स करें। इसे मैश करते हुए चलाएं। अब हमारे तैयार किए हुए डो को लें और उसे दो हिस्सों में बांट दें। डो के छोटे छोटे टुकड़े तोड़ लें और उन टुकड़ों की लोइयां बना लें। इनमें से एक लोई लें और उसे पूरी की तरह बेल लें। अब gujiya बनाने के खांचे में इसे फैला लें। बनाया हुआ मिक्सचर इसके बीच में डालें और खांचे को बंद कर दें। इसे साइड से थोड़ा प्रेस करें ताकि ये अच्छे से चिपक जाए और बाद में gujiya खुले ना। अब खांचे को खोलें और ये देखिए कितना अच्छा टेक्सचर आ गया है gujiya का। बस इसी तरह बाकी सारी लोइयों की भी gujiya बना लें। चलिए अब इन्हें जल्दी से तल लेते हैं। एक कढ़ाई में डीप फ्राई करने लायक तेल डालें और इसके गर्म होने का वेट करें। फिर हमारी बनाई हुई gujiya एक एक करके गरम तेल में डाल दें। अब इन्हें क्रिस्पी होने तक तलें।
जब ये गोल्डन ब्राउन हो जाए तो इन्हें टिश्यू से कवर प्लेट में निकाल लें। इसी तरह बाकी सारी gujiya को भी तल लें और बस हमारी mawa gujiya तैयार हैं।
तो आप भी इस त्योहार को स्पेशल बनाएं और ये रेसिपी ट्राई करें। पर उससे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट्स में लिखें हैप्पी होली। और मेरी तरफ से भी आपको होली की शुभकामनाएं। धन्यवाद।